चलिए दोस्तों, भारत में चीतों के नए स्वर्ग की सैर करते हैं। तो चलिए मध्य प्रदेश की गांधी सागर वन्यजीव अभयारण्य से शुरू करते हैं। अभी हाल ही में इसे चीतों के लिए एकदम सही नया घर घोषित किया गया है। चंबल नदी के किनारे बसा और 368.62 वर्ग किलोमीटर में फैला ये अभयारण्य अपने अनोखे पथरीले पठार और सूखे पर्णपाती जंगलों के लिए मशहूर है। ये चीतों के लिए क्यों मुफीद है, जरा सोचिए। खुले घास के मैदान और पथरीली जमीन बिल्कुल अफ्रीका के मसाई मारा जैसी। साथ ही कम गहरी पथरीली मिट्टी एक सवाना जैसा इकोसिस्टम बनाती है, जो चीतों के शिकार के लिए एकदम सही है। सदाबहार नदी घाटियां जैवविविधता को बढ़ाती हैं, जिससे कई तरह के वन्यजीवों को सहारा मिलता है और पारिस्थितिक संतुलन बना रहता है। लेकिन कुछ चुनौतियां भी हैं। चीतल और काले हिरण जैसे शिकार की भरपूर तादाद सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है। तेंदुए जैसे दूसरे शिकारी जानवरों से टकराव हो सकता है और शिकार के जानवरों को दूसरी जगह ले जाने से तनाव से मौतें हो सकती हैं, जिससे शिकार का एक स्थायी आधार बनाना मुश्किल हो जाता है। भारत का चीता पुनर्स्थापना प्रोजेक्ट 17 सितंबर 2022 को शुरू हुआ, जिसका लक्ष्य 1952 में विलुप्त घोषित की गई इस प्रजाति को फिर से जिंदा करना है। वन्यजीव विशेषज्ञों और अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों के सहयोग से ये प्रोजेक्ट गांधी सागर में चीतों के लिए एक उज्जवल भविष्य का वादा करता है।
To have more such discussions and analysis, subscribe to our channel and hit the bell icon for notifications on our upcoming videos.